जगत गुरू परमहंस आचार्य तपस्वी का एक बड़ा बयान सामने आया है जहां उन्होंने बिहार के नेताओं पर जमकर निशाना साधा है जी हां बिहार के नेताओं पर जगत गुरू परमहंस आचार्य जमकर बरसे दरसल परमहंस आचार्य ने आरजेडी विधायक द्वारा लगाए गए पोस्टर जिस पर मंदर का रास्ता गुलामी का रास्ता है और स्कूल का रास्ता विकास का रास्ता लिखा है इस पर बयान द लेते हुए उन्होंने कहा कि उन्हें मंदर से चड़ क्यों है दरसल जगत गुरु परमहन साचारी ने ये कहा कि बिहार के नेताओं को मंदर से चड़ क्यों है नेता तो सभी का होता है वो हिंदूओं की आस्था का अपमान आखिर क्यों कर रहे हैं ये सवाल पूछा गया हिं तरफ पूरे देश में अदभुत उत्सा देखने को मिल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ राजनीती में बयान बाजी भी देखने को मिल रही है जहां हाल ही में बिहार के एक आरजेडी विधायक ने एक पोस्टर साज़ा किया जिस पर लिख रहा था कि मंदर का रास्ता गुला चण्ट मंदर से क्यूं है और क्या कुछ कहा उन्होंने चलिए आपको सुनाते हैं। र। बिधायक फतेव भादूर ने जो पोस्टर लगाया था कि मंदिर का रास्ता गुलांị का रास्ता है और स्कूल का रास्ता प्रकास का रास्ता। और जिसका समर्थन जो है बिहार के सिख्षा मंत्री चंद से खर्यादव ने किया है आयोध्या से मैं जगद गुरु परम हो स्याचारे मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि केबल मंदिर से उनको चिड़ को है भाई नेता तो सबके लिए होता है केबल वो हिंदूओं की आस्था का जो है कि हम बार बार अपमान कर रहे हैं वो मस्जिद के लिए नहीं बोल पाए कि मस्जिद कर आस्था गुलामी कर आस्था चर्च के लिए नहीं बोल पाए कि चर्च करास्था गुलामी करास्था क्योंकि जानते हैं कि इतने लाद पड़ जाएगा उनको इतने लाद पड़ जाएगा कि कहीं जो है बोलने लाइक नहीं रह जाएंगे और ये लगातार जो जहर उगल रहे हैं जो हिंदू को अपमानित कर रहे हैं हिंदू की आस्था के साथ खिलवार कर रहे हैं वही तुम्हारी नहीं मिश्था है तुम मत जाओ और इन मूर्खों को जिनको सुध लिखना पढ़ना नहीं आता है अरे तुम से जादा हम पढ़े हैें मैं पोँछ रहा हूँ आज चैलन्ज कर रहा हूं बिहार के सिक्षा मंत्री से 16 भाषाओं का मैं ग्याता हूँ 16 भाषाओं का ग्याता मुझसे आ करके मैं कर रहा हूँ किशी भी भासा में सुद्ध बात पाँच मिनट नहीं कर सकते हो मैं चैलेंज कर रहा हूँ किशी भी भासा में पाँच तो देखा अपनी के तपस्वी छावनी के पीठा दीश्वर जगदगरु परमहन साचार ने आरजेडी विधायक पर निशाना साधते हुए कहा कि आपको किसी से चड़ नहीं होनी चाहिए क्योंकि नेता तो सबका है उनने सवाल पूछा कि आखिर बिहार के नेताओं को ही मंदर से चड़ क्यों है फिलहाल ये विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है और बयान बाजी तेज होती जा रही है देखने वाली बात ये होगी क के मामला आखिर कब तक थमता है लगा है अ कि लुक कि रहा है और शब तक रचए बात ये हम चाना सकता है झाल को ही मिवाद बात ये है